हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं मंथली टेस्ट जो अगस्त में आपके होने वाले हैं। विषय English है, कक्षा 10 है। पूर्णांक आपका यहाँ पर 20 नंबर का है। समय अवधि आपको 1 घंटे की दी गई है। तो आइए सबसे पहले हमारे जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनको लगा लेते हैं। तो यहाँ पर ये दिया है क्वेश्चन नंबर पहला लिखा है answer the following questions in about 30 words, यानी 3 करना है, कोई 3 क्वेश्चन करने हैं। ये 4 दिए गए हैं, 4 में से कोई 3 क्वेश्चनों को यहाँ पर हल करना है। तो हम यहाँ पर 4 ही क्वेश्चनों के आंसर आपको देंगे। आप लोगों को कोई 3 क्वेश्चन कंप्लीट कर लेने हैं और पेपर में लिखना है। तो आइए पहले एक क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर ये दिया गया था, why was the young seagull afraid to fly. तो यहाँ पर इसका आंसर लिखेंगे, the young seagull was afraid to fly because it was his first fly and he feared of falling and hurting himself. तो ये चल जाएगा आपका आंसर। आप यदि यहाँ से भी लिखेंगे यहाँ तक तो भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे। अगला क्वेश्चन आपका सेकंड है। तो सेकंड क्वेश्चन जी दिया था यहाँ पर, तो यहाँ पर ये कंपेल्ड लिखा है। यहाँ पर थोड़ा क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पर और भी लिखा है क्वेश्चन। तो यहाँ पर ये लिखा है what compelled the young seagull finally to fly. तो यहाँ पर इसका आंसर लिखेंगे, ये है आपका it was hunger that ultimately compelled it to fly. ये आंसर हो जाएगा सेकंड का। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो ये दिया गया क्वेश्चन नंबर थर्ड और इसका आंसर है। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर लिखेंगे हम। पहले क्वेश्चन लिखा है what made the woman in the control centre look at the narrator strangely. तो यहाँ पर लिखेंगे because the narrator ask it her about a black aeroplane and radar screen showed no plane except the narrator's plane in the sky during that stormy night. इसके बाद चौथा क्वेश्चन है इसका। तो चौथा दिया गया है why does Annie want to keep a diary. जिसका लिखेंगे because she has no close friend to share her thoughts and, ठीक है, तो उसके पास कोई करीबी मित्र नहीं था अपनी बातों को और अपने विचारों को शेयर करने के लिए। एंड यहाँ पर unfortunately this situation is not going to change, और यह स्थिति बदल नहीं रही थी। So diary will help in getting all kinds of things off her chest. तो यहाँ पर ये कंप्लीट हो जाएगा। इनमें से कोई आपको 3 क्वेश्चन कंप्लीट करके चलना है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है सेकंड। तो इसमें ये सेकंड क्वेश्चन दिया गया है, और इसमें आपको क्या करना है, सेकंड क्वेश्चन में कोई दो क्वेश्चन ही करने हैं। तो पहला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या लिखा है, इसको फिर देखेंगे हम। तो यहाँ लिखा है what does the phrase in the world of possession mean. इसके बाद है why does Amanda want to be an orphan. इसके बाद है why Amanda seems to be moody. तो इनके हम क्वेश्चनों के आंसर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको देख लेते हैं। देखिए पहले हमारा जो दिया है, तो पहला क्वेश्चन का आंसर है, तो ये लिखा है यहाँ पर ये क्वेश्चन, इसका आंसर लिखेंगे it means that everybody loves to possess things और मटेरियल्स इन their names. तो ये आंसर हो जाएगा इसका। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, तो यहाँ पर लिखेंगे why does Amanda want to be an orphan. तो इसका लिखेंगे Amanda wishes to be an orphan to roam freely, feel the softness of the dust with her bare feet and enjoy her freedom. ये हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है तीसरा, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो इनमें से केवल कोई दो ही करने हैं आपको। इसके ये लिखा है why Amanda seems to be a moody. तो यहाँ पर लिखेंगे because she is trying to make an escape from her sorry reality where she is naked most of the time. तो ये हो जाएंगे आपके आंसर। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। तो अगला क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर रिक्त स्थान, तो इनको लगा लेते हैं। तो ये तीसरे क्वेश्चन में आपको क्या लिखा है, फिल the blanks. तो इसमें रिक्त स्थानों को भरना है। तो I hope him tomorrow, तो इसमें ऑप्शन दिए हैं सी, टू सी और सी। तो आप देखिए होप पहले से ही एक वर्ब है और वर्ब के बाद दूसरी जब वर्ब भरी जाती है तो टू लगाकर भरी जाती है, तो इसमें हो जाएगा टू सी। अगला है गॉड हेल्प you. तो जब भी यहाँ पर गॉड लिखा हो लास्ट में उल्टी आई का चिन्ह हो, तो आपके जिन ऑप्शनों में से जो सही आंसर आएगा वो होगा मे। तो पहले में आपको भरना है टू सी और दूसरे में भरना है मे, ठीक है। यहाँ पर इसके बाद लिखा है he does his work in time, तो इसको नेगेटिव करना है, तो इसका बनेगा आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा, लिखेंगे he does not, यहाँ पर लगा देंगे, आपको क्या लगाना है, डज के बाद लगा देना है not, not do, ठीक है, यहाँ पर लगाना है डज के बाद, तो इसका बन जाएगा he does not do his work in time. तो यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा, तो इसको अच्छे से देखकर कंप्लीट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या होने वाला है, तो ये अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर चौथा। तो इसमें क्या दिया गया आपका, एक पोस्टर दिया गया है। तो इस पोस्टर में लिखा on the basis of the picture giving below write a short story in about fifty, यहाँ पर सेवेंटी फाइव वर्ड्स, तो पचहत्तर शब्दों में लिखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपको यहाँ पर एक स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की एप्लीकेशन भी लिखना है। तो आइए पहले इसका देख लेते हैं, सेव वाटर सेव अर्थ, तो ये दिया गया है इसका, तो अच्छे से देख लीजिए इसको, ये आंसर है आपका।
ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है we need water in our day to day life activities, so we should reduce यहाँ पर wastage and try to reuse water as much as possible. Conservation of water will also ensure a proper balance. तो यहाँ पर ये दिख रहा होगा अच्छे से, इसको नोट डाउन कर लेना है और याद कर लेना है। ठीक है, इसको कंप्लीट कर लीजिएगा, क्वालिटी अच्छे से बढ़ा लीजिएगा यदि अच्छे से नहीं दिख रहा हो तो। इसके बाद हमारा अगला है जो एप्लीकेशन लिखनी थी, तो वो एप्लीकेशन ये हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से अच्छे से करेंगे, तो यहाँ से लिखेंगे आप लोग। तो यहाँ करना है टू द प्रिंसिपल, यहाँ पर स्कूल का नाम लिखना है आपको, और यहाँ पर कहाँ पर है ये स्कूल पे लिखेंगे। जैसे कि मान लीजिए गवर्नमेंट के है तो गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल या गवर्नमेंट बॉयज़ स्कूल, यहाँ पर लिख देंगे पिछोर। ठीक है, या फिर आपका जो ज़िला है या फिर आपका जो स्थान है उसका नाम लिखेंगे। फिर लिखेंगे subject an application for TC, ये लिख देंगे यहाँ पर। इसके बाद लिखेंगे रिस्पेक्टेड सर या सर, फिर लिखेंगे यहाँ पर with due respect I would like to state that my name is, जो भी आपका नाम है वो नाम लिखेंगे यहाँ पर, जो रिक्त स्थान दिख रहा है यहाँ पर। इसके बाद and I passed 10th from your school in this year, I need school leaving certificate TC for admission, I have no pending due, therefore I request you to kindly receive my school leaving certificate, I will always be grateful to you for this act. तो ये कंप्लीट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ये लिख देना है आपको, यहाँ पर थैंकिंग यू योर ओबिडेंट या योर ओबिडेंटली, यहाँ पर लिखेंगे योर ओबिडेंटली नेम क्लास और रोल नंबर, तो ये लिख लीजिएगा। इसकी जगह पर आपको यदि वो याद है कि my father has been transferred, तो वो भी चल जाएगी आपकी, तो उससे भी आपको कंप्लीट पूरे नंबर मिलेंगे। तो।